हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो है डीएनए एक्सट्रैक्शन कैसे किया जाता है प्लांट सेल से। अगर मैं आपसे बोलूं कि आपको लड़ाई के लिए जाना है बॉर्डर पे, तो आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ वहां पे क्या होती है? ऑब्वियसली आपके हथियार, आपके वेपन्स। बट अगर आपको अपने हथियारों को, अपने वेपन्स को अच्छे से चलाना नहीं आता तो आप बॉर्डर पे जाके भी कुछ नहीं उखाड़ पाओगे, राइट? सो आपको आज की इस लड़ाई को, जो कि हमारी डीएनए को एक्सट्रैक्ट करने की है, यहाँ पे हमारे जो वेपन्स हैं वो है हमारे इंस्ट्रूमेंट्स और केमिकल्स। That means कि आपको इंस्ट्रूमेंट और अगर केमिकल्स की जानकारी नहीं है तो आप डीएनए को एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते। सबसे पहले आपको इन दोनों के बारे में सीखना कंपलसरी है। और मैं कोई ज़्यादा इंस्ट्रूमेंट और ज़्यादा केमिकल्स के बारे में नहीं बताऊंगा, कुछ बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट, बिल्कुल मोस्ट सिलेक्टेड से इंस्ट्रूमेंट्स आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। आपको इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करने के लिए सिर्फ तीन इंस्ट्रूमेंट का पता होना चाहिए। वो तीन इंस्ट्रूमेंट कौन-कौन से हैं? सबसे पहले आपको पता होना चाहिए ऑटोक्लेव क्या होता है और कैसे काम करता है। This is your first instrument. Second है आपका वाटर बाथ, और थर्ड इंस्ट्रूमेंट है आपका सेंट्रीफ्यूज या सेंट्रीफ्यूज मशीन। बस इससे ज्यादा कुछ नहीं, सिर्फ ये तीन इंस्ट्रूमेंट अगर आपको अच्छे से यूज करने आ गए तो आप इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म कर सकते हो। उसके बाद केमिकल्स देखिए कौन-कौन से केमिकल हैं जो आपको पता होने चाहिए। आपको जैसे कि इंस्ट्रूमेंट में मैंने बताया तीन इंस्ट्रूमेंट, वैसे आपको छह केमिकलों के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। कौन-कौन से छह केमिकल हैं? सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आप अपने एक्सपेरिमेंट में लिक्विड नाइट्रोजन का यूज क्यों करोगे। उसके बाद सेकंड केमिकल है आपका एक्सट्रैक्शन बफर। आपको यह पता होना चाहिए कि एक्सट्रैक्शन बफर होता क्या है और एक्सट्रैक्शन बफर को बनाया कैसे जाता है। एक्सट्रैक्शन बफर के बाद आपको पता होना चाहिए क्लोरोफॉर्म और आइसोअमाइल अल्कोहल के बारे में। इसका एक मिक्सचर हम तैयार करते हैं, isoamyl alcohol. Then your fourth chemical is ethanol. Fifth chemical है आपका टीई बफर, और उसके बाद सबसे लास्ट केमिकल है आपका sixth one is it is RNase and proteinase के।
दो अलग अलग केमिकल हैं, आरएनएज अलग होता है, प्रोटीनेज के एक अलग केमिकल है। ये छह केमिकल आपको पता होने चाहिए और ये तीन इंस्ट्रूमेंट अगर आपको अच्छे से आगे तो भाई श्योरली आप डीएनए को एक्सट्रैक्ट कर पाओगे, आप प्रोसीजर बिल्कुल इजीली परफॉर्म कर पाओगे। तो मैं एक एक करके आपको इनके मेन मेन पॉइंट्स बताता हूं। सबसे पहले इंस्ट्रूमेंट से हम शुरू करते हैं। अब इंस्ट्रूमेंट्स में सबसे पहला जो हमारा इंस्ट्रूमेंट्स मैंने आपको बताया वो है ऑटोक्लेव। ऑटोक्लेव क्या होता है? आप सभी ने घर में प्रेशर कुकर तो देखा होगा, ठीक है। ऑटोक्लेव बिल्कुल वही है प्रेशर कुकर, बट थोड़ा सा डिफरेंस है। जैसे कि ऑटोक्लेव में क्या होता है, आप प्रेशर को नोट कर सकते हो, टेम्परेचर को नोट कर सकते हो, बट आपके घर पे जो प्रेशर कुकर होता है उसमें ना तो आपको ये पता चलेगा भाई टेम्परेचर कितना है, ना आप उसमें प्रेशर को मेजर कर सकते हो। तीसरी बात, जो प्रेशर कुकर होता है उसको आप फ्लेम के ऊपर रखते हो, आप चूल्हे पे या गैस के ऊपर उसको रख के चलाते हो, बट ऑटोक्लेव जो होता है ये बिजली से चलता है। बस इतना सा डिफरेंस है और कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। दोनों के अंदर स्टीम स्टेरिलाइजेशन होता है। सो पर्पज क्या हुआ ऑटोक्लेव का? ऑटोक्लेव का यूज होता है, it is used to sterilize equipments. आप अपने एक्सपेरिमेंट में जो कुछ भी यूज करोगे, चाहे आप बीकर यूज करो, टेस्ट ट्यूब यूज करो, कोई भी, सबसे पहले ऐसा नहीं है कि वॉश किया मुंह उठा के और चल दिया एक्सपेरिमेंट करने, नहीं, आपको जितना भी सामान यूज करना है सभी को ऑटोक्लेव करना पड़ेगा। पहला स्टेप यही होता है कि आपको सारे सामान को क्या करना है, ऑटोक्लेव। क्यों करना है? क्योंकि हो सकता है आपके बीकर या जो टेस्ट ट्यूब आप यूज कर रहे हो उसके साथ कोई बैक्टीरिया लगा हो, फंगल स्पोर लगे हो, कुछ भी हो सकता है, कोई भी कंटामिनेशन हो सकती है। स्टेरिलाइज का मतलब होता है कंटामिनेशन फ्री करना किसी चीज को। स्टेरिलाइज का मतलब होता है कंटामिनेशन फ्री, बिल्कुल शुद्ध कर देना, सीधी सी भाषा में बोलूं तो, ठीक है। सो, हमें स्टेरिलाइज करना है इक्विपमेंट्स को, इसके लिए हम क्या करते हैं, ऑटोक्लेव का यूज करते हैं। ऑटोक्लेव के अंदर क्या है, जैसा कि मैंने बताया प्रेशर कुकर के जैसा सिस्टम होता है, तो इसके अंदर हाई प्रेशर स्टीम होती है, हाई प्रेशर स्टीम, गर्मा गर्म भाप बनती है इसके अंदर, और उसी की वजह से किलिंग होती है। जो भी बैक्टीरिया, फंगल स्पोर्स कुछ भी हो गया, सब डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। ऑटोक्लेव के बारे में आपको दो मेन पॉइंट्स हमेशा याद रखने हैं। पहली बात तो इसका टेम्परेचर, इसका टेम्परेचर जो आपको मेंटेन करना है वो होना चाहिए एक सौ इक्कीस, one twenty one point six degree Celsius. ये हमेशा ध्यान रखना है, it should be the temperature, इससे कम नहीं होना चाहिए, 121 से बिल्कुल भी कम नहीं होना चाहिए। और दूसरा चीज आपको ध्यान रखनी है इसका प्रेशर, तो प्रेशर रखना है आपको इसका 15 पास्कल पर स्क्वायर इंच, ये रखना है आपको प्रेशर, ठीक है। तो temperature 121.6 degree Celsius, pressure 15 pascal per square inch. उसके बाद में कितने टाइम तक आप किसी भी चीज को ऑटोक्लेव करते हो, आपको पता तो हो भाई ऑटोक्लेव में आपने सामान रख दिया, कितनी देर के लिए इसको रखना है। तो ऑटोक्लेव में आप 15 से 20 मिनट के लिए अपना सामान रख सकते हो, 15 टू 20 मिनट्स। अब ये डिपेंड करता है आपके सामान के लोड पे, अगर कम सामान है तो 15 मिनट में भी स्टेरिलाइज हो जाएगा, अगर लोड ज़्यादा है, सामान ज़्यादा उसके अंदर लोड कर रहे हो ऑटोक्लेव में, तो 20 मिनट तक रख दो। बट अगर आप कोई भी चीज़ मान लीजिए स्टेरिलाइज कर रहे हैं तो 20 मिनट रखने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, उसको 20 मिनट्स तक आप हर चीज़ को रखो, अच्छे से क्लीन होगा और अच्छे से आपके फाइनल रिजल्ट्स आएंगे। ये पूरा एक्सपेरिमेंट, ये पूरा ऑटोक्लेव परफॉर्म करते टाइम आपको बस दो बातें ध्यान रखनी है, और अगर वो दो बातें आप नहीं करोगे तो ऑटोक्लेव करने का भी कोई फायदा नहीं है। एक तो आपको सबसे पहले ऑटोक्लेव के पास खड़े होते ही पहली चीज जो चेक करनी होती है वो होता है water level. Check water level. आपका जो ऑटोक्लेव है, जो मैं आपको बार बार डायग इसमें दिखा रहा हूँ, स्क्रीन पे आपके फ्लैश हो रहा है ऑटोक्लेव का, इसके नीचे की तरफ मान लीजिए ये ऑटोक्लेव है ऐसे, तो यहाँ पे नीचे की तरफ एक मीटर सा लगा होता है, इससे आपको वाटर लेवल का पता चल जाएगा, ठीक है। तो वाटर लेवल इसमें पूरा होना चाहिए, ऐसा नहीं कि पानी है ही नहीं आपके ऑटोक्लेव में और उसको आप इलेक्ट्रिसिटी में लगा के चला रहे हैं, वो जल जाएगी, उसकी रोड वगैरह होगी। सो वाटर लेवल को चेक करना कंपलसरी है, पहला कदम आपका ऑटोक्लेव को यूज करते टाइम। और उसके बाद सेकंड चीज जो आपको चेक करनी है वो चेक करनी है लीकेज, कि ऐसा तो नहीं कि आपका ऑटोक्लेव जो है वो लीक हो रहा है, ऊपर से क्या पता आपका ढक्कन अच्छे से बंद ना हो रहा हो और स्टीम जो है वो साइडों में से निकल रही हो, क्योंकि अगर स्टीम निकल जाएगी तो प्रेशर जितना आपको चाहिए है, 15 प्रेशर जो चाहिए है वो आएगा ही नहीं, और वो प्रेशर नहीं होगा तो बैक्टीरिया वगैरह फंजाई वगैरह वो खत्म ही नहीं होंगे, तो आपका सामान स्टेरिलाइज नहीं होगा। तो ऑटोक्लेव का काम होता है स्टीम की हेल्प से, भाप की हेल्प से इक्विपमेंट्स को क्या करना, स्टेरिलाइज करना, ये ऑटोक्लेव का काम होता है। और आपको हर चीज को ऑटोक्लेव करना है, चाहे आपका कोई भी इंस्ट्रूमेंट हो। तो ये था पहला। ऑटोक्लेव के बाद सेकंड देखिए, उसके बाद में है वाटर बाथ। वाटर बाथ क्या है, वाटर बाथ को आप क्यों यूज करते हो? देखने में ये ऐसा लगेगा कि डब्बा सा है, आ, आ, मतलब कि स्टील का एक डब्बा सा है जिसके अंदर पानी भरा हुआ है और वो पानी गर्म हो रहा है और आप उसमें कुछ भी रखोगे तो वो जितना आप टेम्परेचर मेंटेन करना चाहते हो वो आप उसका टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हो। लेकिन हम वाटर बाथ को प्रेफर क्यों करते हैं? हम इसको प्रेफर करते हैं जो फ्लामेबल केमिकल्स है उनके लिए स्पेशली, क्योंकि मान लीजिए अगर कोई भी फ्लामेबल केमिकल है, ज्वलनशील अगर कोई केमिकल है, अगर आप उसको सीधा फ्लेम पे लेके गर्म करोगे तो वो आग पकड़ लेगा। तो हम क्या करते हैं, उसको वाटर बाथ में रख देते हैं।
So we prefer water bath for heating flammable chemicals. ज्वलनशील केमिकल्स को गर्म करना हो हमें एक्सपेरिमेंट में तो हम यूज़ करेंगे वाटर बाथ का, क्योंकि हम उनको डायरेक्ट गर्म नहीं कर सकते, वो आग पकड़ सकते हैं। तो वाटर बाथ में कोई दिक्कत नहीं है, गर्म पानी में उस चीज़ को रख दो, वो चीज़ थोड़ी देर में गर्म हो जाएगी। टेम्परेचर को आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, अपने हाथ से सेट कर सकते हो, उसके अंदर बटन होता है, या कुछ आजकल ऑटोमेटिक भी आ गए हैं जिसमें ऑटोमेटिक सेट हो जाता है। So temperature of water can be settled manually. और इसमें कुछ ज़्यादा रामायण नहीं है सीखने वाली, सिंपल सा एक इंस्ट्रूमेंट होता है, बस गर्म पानी के अंदर आपको चीज़ को रखना होता है। तीसरा इंस्ट्रूमेंट देखिए, सेंट्रीफ्यूगेशन या सेंट्रीफ्यूज मशीन। सेंट्रीफ्यूगेशन तो प्रोसेस को बोल देंगे, सेंट्रीफ्यूज मशीन। सेंट्रीफ्यूज मशीन क्या करती है? सेडिमेंटेशन प्रिंसिपल पे काम करती है। सेडिमेंटेशन प्रिंसिपल पे काम करती है। Now what is sedimentation principle? देखो वही सीधी सी बात है, आपके घर में जो आप जो दही होता है, सुबह जब उसमें मशीन लगाते हो तो वो क्या करता है, जब वो मशीन घूमती है दही के अंदर तो लस्सी अलग हो जाती है और जो मक्खन होता है वो हल्का होता है, वो ऊपर आ जाता है। तो सेडिमेंटेशन में यही होता है कि जिस चीज़ की डेंसिटी कम होती है वो ऊपर आ जाती है, हल्की चीज़ें ऊपर आ जाती है, और जिसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है, डेंस पार्टिकल नीचे बैठ जाते हैं। बिल्कुल सीधी सी बात है। सो देखिए, मान लीजिए ये कोई ट्यूब है, इस ट्यूब के अंदर क्या होगा, these are dense particles, dense particle नीचे बैठ गए, ओके, और जो हल्का फ्लूइड होगा या कोई भी जो हल्के पार्टिकल्स होंगे वो हो जाएंगे ऊपर। So this is light particles और लाइट फ्लूइड। तो सीधी सी बात है भाई, सेडिमेंटेशन प्रिंसिपल का मतलब हल्की चीज ऊपर, भारी चीजें नीचे इसमें बैठ जाती है। इसके अंदर रोटेशन होता है, जो भी ट्यूब्स होती है वो काफी स्पीड से रोटेट करती है। तो ये इंस्ट्रूमेंट के बारे में मैंने आपको बताया, बस तीन इंस्ट्रूमेंट ध्यान रखने हैं, ऑटोक्लेव, वाटर बाथ और सेंट्रीफ्यूज मशीन। अब बताता हूं कौन कौन से केमिकल यूज करने होते हैं और वो छह केमिकल जो मैंने आपको ऊपर बताए हैं, इन छह केमिकल्स का पर्पज क्या होता है यूज करने का।
सबसे पहला केमिकल है हमारा लिक्विड नाइट्रोजन। क्यों यूज करते हैं हम? क्या करेंगे, लिक्विड नाइट्रोजन के अंदर अपना जो भी लीव्स होंगे, जो पत्ते वगैरह होंगे, उसके ऊपर लिक्विड नाइट्रोजन डाल लेंगे और क्रश करेंगे। तो लिक्विड नाइट्रोजन क्या करती है, प्लांट टिश्यू को फ्रीज कर देगी। लिक्विड नाइट्रोजन क्या करेगी, जमा देगी। इसका रोल क्या रहा, फ्रीज दी प्लांट टिश्यू। और अगर प्लांट टिश्यू फ्रीज हो जाएगा, अब देखो कोई भी जमी, देखो सॉफ्ट चीज को रगड़ना मुश्किल होता है, उसको ग्राइंड करने में दिक्कत होती है, लेकिन अगर कोई चीज सख्त है, हार्ड हो गई है, तो उसको ग्राइंड करना ईजी होता है। तो बेनिफिट क्या मिला हमें कि ग्राइंडिंग ईजी हो जाएगी, इजी टू ग्राइंड, ओके। और साथ में जो सेल वॉल होगा वो भी ब्रेक डाउन हो जाएगा, easy to grind a frozen tissue. ये बात समझ में आ गई आपको लिक्विड नाइट्रोजन का यूज क्यों किया है। उसके बाद सेकंड केमिकल देखिए, सेकंड है हमारा एक्सट्रैक्शन बफर। अब एक्सट्रैक्शन बफर जो है इसके अंदर बहुत सारे केमिकल्स मिलते हैं, तब जाके एक्सट्रैक्शन बफर बनाया जाता है। और मेरे ख्याल से आपके पूरे एक्सपेरिमेंट का जो मेन केमिकल रहता है वो एक्सट्रैक्शन बफर रहता है, क्योंकि इसको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम आपको लगता है। इसके अंदर जो केमिकल्स हैं उनको सेपरेट सेपरेट तैयार करना पड़ता है। तो मैं बताता हूँ कि एक्सट्रैक्शन बफर में कौन कौन से केमिकल्स होते हैं, कितना कितना उनको लिया जाता है और उनका क्या रोल रहता है। देखिए एक्सट्रैक्शन बफर में आपका जो पहला केमिकल है वो है CTAB. CTAB की फुल फॉर्म होती है cetyl trimethyl ammonium bromide. Okay, cetyl trimethyl ammonium bromide. ये क्या है? ये एक तरह का डिटर्जेंट है। CTAB क्या है? It is a cationic detergent आप बोल सकते हैं इसको। डिटर्जेंट जैसे कि हम घर में कपड़े धोने के लिए डिटर्जेंट यूज करते हैं, सर्फ यूज करते हैं, ये भी वैसा ही डिटर्जेंट है, ठीक है। और इसका पर्पस, हम इसको यूज क्यों कर रहे हैं, that is the main thing भाई, इसका रोल क्या है? तो इसका काम होता है सेल मेम्ब्रेन को ब्रेक डाउन करने का। ये क्या करेगा, जो भी प्लांट की सेल मेम्ब्रेन होगी उसको ब्रेक डाउन कर देगा, ब्रेक cell membrane. Plus एक काम और करेगा, जो पॉलीसैकेराइड्स होते हैं मेम्ब्रेन के आसपास चिपके हुए बहुत सारे पॉलीसैकेराइड होते हैं, उनको भी रिमूव कर देगा, रिमूव पॉलीसैकेराइड्स। तो ये दो काम करने के लिए हम CTAB को यूज करते हैं। सेकंड केमिकल है हमारा ट्रिस हाइड्रोक्लोराइड और ट्रिस HCl। अच्छा, एक बात मैं बतानी भूल गया, जो CTAB है वो आपको लेना है 12.5 ml। उसके बाद है second chemical tris HCl। Tris HCl आपको 1 मोलर कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन बनाना है और ये इसकी जरूरत पड़ेगी आपको 10 ml। Okay, अब इसका रोल क्या है, ये क्या करता है, देखो ये पूरे एक्सपेरिमेंट के अंदर है ना, जो हमारा डीएनए है वो पीएच सेंसिटिव है, पहली बात। और जो पीएच सेंसिटिव डीएनए है वो अगर थोड़ा सा भी पीएच फ्लक्चुएट हुआ तो वो खराब हो जाएगा। तो हम नहीं चाहते कि पीएच की वजह से हमारा डीएनए खराब हो, इसीलिए हम यूज करें ट्रिस HCl को। तो ट्रिस HCl का काम होता है पीएच को मेंटेन करने का, पीएच को मेंटेन करने का इसका काम होता है, ताकि हमारा जो डीएनए है वो खराब ना हो, वो पीएच सेंसिटिव है। और जो पीएच को मेंटेन करते हैं उनको हम बोलते हैं buffer. Then third chemical is EDTA। EDTA की फुल फॉर्म यहां पे नहीं लिख रहा, वैसे ही बता देता हूं। It is ethylene diamine tetra acetic acid, ethylene diamine tetra acetic acid. और ये हमें लेना है 0.5 मोलर कंसंट्रेशन में, और इसकी टोटल अमाउंट जो होगी वो चाहिए हमें 5 ml। ये कंसंट्रेशन है बच्चों। इसका क्या यूज होता है, ये क्या करता है, डीएनए एक्टिविटी को रोकता है। अब इसके बारे में समझना जरूरी है, तो देखो इसको आपको समझाता हूं डीएनए एक्टिविटी क्या है। मान लीजिए ये कोई सेल है, ठीक है, और ये सेल के अंदर अपना न्यूक्लियस है और इस न्यूक्लियस के अंदर अपना डीएनए है। This is our DNA. अब जैसे ही इसकी बाहर की मेम्ब्रेन्स ब्रेकडाउन होगी तो जो मेम्ब्रेन होती है इनके साथ में एक खतरनाक चीज होती है, वो खतरनाक चीज है डीएनएज।
So this is DNase. ये डीएनएज देखो हमने बोला कि जब मेम्ब्रेन्स ब्रेक डाउन होगी, जब CTAB, जब CTAB इन मेम्ब्रेन्स को ब्रेक डाउन करेगा तो डीएनए तो फ्री हो जाएगा, लेकिन जैसे ही डीएनए फ्री होगा, ये डीएनए जिस डीएनए का दुश्मन है, ये आपस में दुश्मन है, कट्टर दुश्मन है, ठीक है। लेकिन इस डीएनए की एक खास बात है, ये तब तक काम नहीं करेगा जब तक इसको इसका फ्रेंड ना मिले। और इसका फ्रेंड कौन है? इसका फ्रेंड है मैग्नीशियम। डीएनए अपने जो भी काम करता है वो मैग्नीशियम के साथ मिलकर करता है। अगर डीएनए को मैग्नीशियम ना मिले, मैग्नीशियम आयन इसको ना मिले, तो डीएनए अपना काम नहीं करेगा। तो हम क्या यूज कर रहे हैं? EDTA। Now why we are using EDTA? मान लीजिए ये है हमारा EDTA, this is our EDTA। अब ये EDTA क्या करेगा, जैसे ही हम EDTA डालेंगे, EDTA जा करके मैग्नीशियम आयन को डिस्ट्रॉय कर देगा, मैग्नीशियम आयन को चिलेट कर देगा, ठीक है। और इसीलिए हम इसको बोलते हैं चिलेटिंग एजेंट। सो जैसे ही मैग्नीशियम आयन खत्म होगा EDTA की वजह से, अब देखो मैंने बताया डीएनए तब तक काम नहीं करेगा जब तक इसको मैग्नीशियम नहीं मिलेगा। अब मैग्नीशियम ही खत्म हो गया तो डीएनए काम नहीं कर पाएगा, और अगर डीएनए काम नहीं कर पाएगा तो अपना डीएनए सुरक्षित है। अब इसको डीएनए से डरने की कोई जरूरत नहीं है। ओके, सो मैं ये था EDTA का रोल कि EDTA क्या करता है, EDTA DNA से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है डीएनए को, डीएनएज एंजाइम से डीएनए को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। कैसे? मैग्नीशियम आयन को चिलेट करके। मैग्नीशियम आयन यहाँ पे कोफैक्टर है डीएनएज एक्टिविटी के लिए। नेक्स्ट केमिकल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट होता है हमारा, अ, सोडियम क्लोराइड। सोडियम क्लोराइड हमें 5 मोलर कंसंट्रेशन का सॉल्यूशन बनाना है और इसकी जरूरत पड़ेगी हमें 30 एम एल, ठीक है। अब सोडियम क्लोराइड का में सोडियम का क्या रोल रहता है आपको वो भी समझना जरूरी है। सोडियम क्या करेगा, फॉस्फेट के साथ बाइंड हो जाता है और जिसकी वजह से जो चार्ज होता है वो न्यूट्रल हो जाता है। एक्चुअल में क्या है देखो मैं आपको बताता हूँ, ये जो डीएनए है ऐसे बहुत सारे डीएनए सेपरेट होंगे क्योंकि बहुत सारी सेल्स हमारे पास है प्लांट के अंदर। तो जब ये डीएनए फ्री हो जाएंगे तो क्या होगा, मान लीजिए These are many different different DNA molecules, और सभी के ऊपर हमें पता है डीएनए पे कैसा चार्ज होता है, नेगेटिव। डीएनए पे नेगेटिव चार्ज क्यों होता है? फॉस्फेट की वजह से। ओके, डीएनए पे नेगेटिव चार्ज किसके कारण होता है? फॉस्फेट के कारण। अब नेगेटिव नेगेटिव हमें पता है कि एक जैसे चार्ज होते हैं एक दूसरे को रिपेल करते हैं, like charges repel each other, unlike charges attract each other. तो ये जो बहुत सारे डीएनए हो जाएंगे ये क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं, एक दूसरे को दूर दूर फेंक रहे हैं, जिसकी वजह से मान लीजिए ये ट्यूब है, इस ट्यूब के अंदर ये सब है, दिस इज अ ट्यूब, और इस ट्यूब में सारे एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं, तो ये सारा का सारा सोल्यूशन जो है ना, ये सारे के सारे डीएनए मॉलिक्यूल्स अनस्टेबल रहेंगे और ये नीचे नहीं बैठेंगे क्योंकि इनके आपस में झगड़ा चल रहा है। जब हम सोडियम आयन डालेंगे तो क्या होगा, सोडियम क्लोराइड के अंदर जो सोडियम है, इसके अंदर ये जो सोडियम आयन है, अब ये सोडियम आयन क्या करेगा, सोडियम आयन की इस फास्फोरस के साथ बड़ी अच्छी फ्रेंडशिप है, ये क्या करेगा, अपने फ्रेंड क्लोराइड को छोड़ देगा, क्योंकि क्लोराइड पे नेगेटिव चार्ज होता है। जब हम सॉल्यूशन बनाएंगे तो क्लोराइड को ये छोड़ देगा और ये अपनी नई दोस्ती किसके साथ में करेगा, फास्फेट के साथ में, क्योंकि इसके प्रति इसकी जो एफिनिटी है वो ज्यादा है। तो ये जा करके क्या करेगा, फास्फेट के साथ बाइंड हो जाएगा और अपनी दोस्ती निभा रहा है ये, ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव। जैसे ही ये फॉस्फेट के साथ में बाइंड होगा, अब ये चार्ज जो है ये न्यूट्रल हो गया, ठीक है, और इनके बीच का जो रिपल्शन था वो खत्म हो गया। जैसे ही इन सभी के बीच का रिपल्शन खत्म होगा तो ये डीएनए मॉलिक्यूल क्या होंगे, सब न्यूट्रल, और neutral DNA molecule they will start to precipitate downward, ये नीचे की तरफ प्रेसिपिटेट करना स्टार्ट कर देंगे। तो कुल मिला के सोडियम क्लोराइड ने क्या किया, कुल मिला के सोडियम आयन की वजह से क्या हो रहा है, जो डीएनए है वो प्रेसिपिटेट हो रहा है। ओके, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ सोडियम क्लोराइड वाला। अगला केमिकल देखिए, नेक्स्ट केमिकल है हमारा, इधर ही लिख देता हूं, फिफ्थ केमिकल है हमारा PVP। What is PVP? PVP का मतलब होता है polyvinyl pyrrolidone. It is polyvinyl pyrrolidone. Polyvinyl pyro PVP का जो हमें सॉल्यूशन बनाना है वो 10% कंसंट्रेशन का बनाना है, और इसकी जो टोटल हमें जरूरत पड़ेगी वो पड़ेगी 200 माइक्रो लीटर की। रोल समझना जरूरी है भाई, पीवीपी हम क्यों यूज कर रहे हैं।
देखिए प्लांट्स के अंदर पॉलीफिनोल्स होते हैं बहुत ज़्यादा और ऑलमोस्ट हर प्लांट सेल के अंदर या प्लांट टिश्यूज के अंदर पॉलीफिनोल मिल जाते हैं। अब ये पॉलीफिनोल प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं फाइनल जब हम आ, क्या बोलते हैं उसको पीसीआर वगैरह करते हैं या प्यूरिफिकेशन करते हैं तो पॉलीफिनोल जो है प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। तो हम चाहेंगे कि वो पॉलीफिनोल जो आगे जा करके प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, पॉलीफिनोल जो इन फ्यूचर पीसीआर में या डीएनए प्यूरिफिकेशन में जो प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, हम चाहेंगे कि वो अभी से खत्म हो जाए या अभी से हम उनको अलग कर दें। तो पीवीपी क्या करता है, पॉलीफिनोल को एब्जॉर्ब कर लेता है। ये पीवीपी पॉलीफिनोल्स को पकड़ के रख लेगा, इनको आगे दिक्कत करने ही नहीं देगा। So this is the role of PVP, ठीक है। और मैंने बताया कि पॉलीफिनोल लगभग प्लांट टिश्यूज में कॉमन होते हैं। नेक्स्ट केमिकल देखिए, पांच हो गए, मैंने टोटल छह केमिकल आपको बताए थे। नहीं सॉरी, ये तो अपना एक्सट्रैक्शन बफर का चल रहा है। ओके ओके, एक्सट्रैक्शन बफर चल रहा है अभी। सो पीवीपी के बाद में हमारा नेक्स्ट जो केमिकल है वो है beta mercapto ethanol. Beta mercapto ethanol, ये हमें लेना है 200 माइक्रोलीटर। और इसका काम क्या है, ये एक स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है। फर्स्ट पॉइंट ये आपको सबको पता होना चाहिए, it is a strong reducing agent. But भाई यूज क्यों करना है ये भी तो पता हो। तो ये क्या करेगा, ये दो चीजों को एब्जॉर्ब कर लेगा या रिमूव करवा देगा। एक तो रिमूव करवा देगा टेनिन्स को, प्लांट के अंदर टेनिन और मोस्ट प्लांट्स में होते हैं, सो it remove tannins. हमें टेनिन्स की कोई जरूरत नहीं है, आगे चल के वो इंटरफेयर करेंगे हमारी डीएनए प्योरिफिकेशन में, हम उनको रिमूव करवा देंगे बीटा मरकैप्टो इथेनॉल से। और साथ में ये पॉलीफिनॉल्स को भी रिमूव करवा देगा। So remove two things, tannins and polyphenols, दोनों को क्या करवाता है ये रिमूव करवा देगा। इसके बाद बीटा कर, बीटा मरकैप्टो इथेनॉल के बाद हमें जो नेक्स्ट चीज यूज करनी होती है वो है डिस्टिल्ड वाटर। डिस्टिल्ड वाटर हमें यूज करना है 40 ml। और डिस्टिल्ड वाटर का मतलब आप सभी समझते हैं, पानी को गर्म करके उसके वेपर्स को, उसकी भाप को हम ठंडा करके यूज करते हैं। अब देखिए नेक्स्ट केमिकल, ये तो हाँ एक्सट्रैक्शन बफर के बारे में। तो देखो इतने सारे केमिकल जब आप बना लोगे तो वो सारा कंप्लीट आपका बनता है एक्सट्रैक्शन बफर, ठीक है। अब नेक्स्ट केमिकल देखिए, इसके बाद में है अपना क्लोरोफॉर्म।
ratio isoamyl alcohol, आपको ये चाहिएगा। So chloroform versus isoamyl alcohol, sorry ratio isoamyl alcohol हम क्यों यूज कर रहे हैं, इसके दो पर्पज है इसको यूज करने के। जो क्लोरोफॉर्म है वो लिपिड्स को हटाने के काम आता है, it remove lipid, DNA के आसपास जो भी लिपिड्स होंगे, जो फैटी मॉलिक्यूल्स होंगे उनको हटा देगा। और जो आपका आइसोअमाइल अल्कोहल है ये क्या करता है, एंटी फोमिंग एजेंट है, it is anti foaming agent, मतलब कि झाग जो बनेंगे, फोम जो बनेंगे उनको रिमूव करेगा। और झाग क्यों बन रहे हैं, झाग बनने के दो रीजन है। एक तो इस एक्सपेरिमेंट में हम फिनोल का इस्तेमाल होना है, कुछ रिएजेंट्स को बनाने में आप फिनोल का इस्तेमाल करोगे, फिनोल की वजह से फोम बनते हैं। और दूसरा फोम बनने का रीजन आप ऊपर देख सकते हो, हमने शुरू में क्या यूज किया है, CTAB, जो कि एक डिटर्जेंट है। और जब भी डिटर्जेंट यूज करते हैं तो झाग बनते हैं, सबको पता है भाई, घर पे जब आप कपड़े वगैरह धोते हैं डिटर्जेंट यूज करते हैं तो उससे झाग बनते हैं, तो झाग को हटाना जरूरी है। तो ये तीन केमिकल हमने कर लिए। अब आगे देखिए, उसके बाद में है इथेनॉल। इथेनॉल को क्यों यूज करना है, इथेनॉल का काम क्या है, ये डीएनए को प्रेसिपिटेट करवाने में हेल्प करेगा। डीएनए को क्या करवा देगा, प्रेसिपिटेट, मतलब कि डीएनए नीचे बैठ जाएगा ट्यूब में, ठीक है। और कैसे करवाएगा, अगर कोई पूछे भाई डीएनए कैसे प्रेसिपिटेट करता है, सॉरी इथेनॉल कैसे प्रेसिपिटेट करता है डीएनए को, तो आप क्या बताओगे कि जो इथेनॉल है वो एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। डिहाइड्रेटिंग एजेंट का मतलब होता है जो वाटर को हटा देता है। अब मान लीजिए जो डीएनए है, डीएनए के चारों तरफ क्या है, वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है। मान लीजिए ये कोई डीएनए मॉलिक्यूल है, तो एंड इस ट्यूब के अंदर ये डीएनए मॉलिक्यूल है, और डीएनए मॉलिक्यूल के आसपास क्या मिलेंगे, वाटर फिल्म होती है, ठीक है, ऐसे this is water film. तो इथेनॉल क्या करेगा, इस वाटर फिल्म को रिमूव कर देगा, रिमूव वाटर फिल्म। और जैसे ही ये वाटर फिल्म रिमूव होगी then next में क्या होगा, आपका जो ये डीएनए है ये नीचे बैठ जाएगा, ये नीचे ऐसे करके प्रेसिपिटेट हो जाएगा। तो ये काम है इथेनॉल का। नेक्स्ट केमिकल देखिए, इसके बाद है टीई बफर।
टीई बफर यानी कि टीई बफर जो है इसमें दो केमिकल होते हैं अपने। टी का मतलब है जो है ट्रिस क्लोराइड या ट्रिस हाइड्रोक्लोराइड बोल सकते हैं आप, प्लस ई का मतलब है यहाँ पे EDTA। तो दोनों को मिला के हमने टीई बफर बनाया है। तो ट्रिस क्लोराइड का और EDTA का यूज मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। जो लास्ट केमिकल है आपका वो एडिशनल केमिकल है, मतलब कि अगर आपको बहुत हाई लेवल पे प्यूरिफिकेशन चाहिए है, बहुत हाई प्योर प्योरीफाइड डीएनए अगर आपको चाहिए तो आप इस केमिकल को यूज कर सकते हैं, that is RNase. कि अगर आप चाहते हैं कि आरएनए वगैरह की इंप्योरिटी, कंटामिनेशन आपके डीएनए में ना आए तो आप आरएनएज को डाल सकते हैं। आरएनए वगैरह अगर होगा तो वो हट जाएगा, रिमूव हो जाएगा। प्लस और एक केमिकल है आपका प्रोटीनेज के। प्रोटीनेज के भी क्या करेगा, जो एक्स्ट्रा प्रोटीन्स होंगे डीएनए के आसपास उनको हटा देगा। तो ये लास्ट वाले जो दो केमिकल हैं आरएनएज और प्रोटीनेज के, ये आपको अगर एडवांस लेवल पे आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, आप चाहते हो कि बिल्कुल प्योर डीएनए आपका आइसोलेट हो, तो आप इन दोनों केमिकल्स को जरूर यूज करें। ठीक है, तो ये केमिकल्स अगर आपको अच्छे से आते हैं तो आप इनको अप्लाई कर सकते हैं अपने प्रोसीजर को, आप उसको आगे प्रोसीड कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं प्रोसीजर की। प्रोसीजर में मैं आपको ये नहीं बता रहा कि कौन सी चीज़ कितने एमएल लेनी है, वो सब मैं आपको एक पीडीएफ डाल दूंगा इसी के वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप देख सकते हैं भाई कौन सी चीज़ कितने एमएल लेनी है, कितने टेम्परेचर पे गर्म करनी है। मैं आपको प्रोसीजर का बिल्कुल मेन निचोड़ जो है वो बता रहा हूँ, सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको प्रोसीजर के मैं बता रहा हूँ यहाँ पे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, प्लांट लीव्स को लेना है, पत्तों को लेना है और उनको क्या करना है, मोर्टर पिस्टल में डाल के ग्राइंड करना है। ठीक है, ग्राइंड करने के बाद में उसके बाद आपको एक्सट्रैक्शन बफर डालना है। मैंने आपको एक्सट्रैक्शन बफर बनाना सिखा दिया और उसके अंदर ये भी बता दिया कि एक्सट्रैक्शन बफर में क्या क्या केमिकल्स हम क्यों यूज करते हैं। एक्सट्रैक्शन बफर डालते ही आपको बहुत अच्छे से इनको मिक्स कर लेना है। सो देन इंक्यूबेशन करवाना है आपको। इंक्यूबेशन का मतलब होता है एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे किसी चीज को रख देना, एक फिक्स टेम्परेचर पे किसी चीज को रख देना। तो आपको इंक्यूबेशन के लिए यहाँ पे वाटर बाथ का यूज करना है और पूरी रात के लिए आपको इंक्यूबेशन देना है अपने इस मिक्सचर को। सो ओवरनाइट इंक्यूबेशन के बाद जब अगले दिन सुबह आप जाएंगे तो उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको ऐड करना है क्लोरोफॉर्म रेशियो आइसोअमाइल अल्कोहल का मिक्सचर।
ओके, उसके बाद उसके बाद आपको सेंट्रीफ्यूज करवाना है, सेंट्रीफ्यूगेशन का स्टेप रहेगा और सेंट्रीफ्यूगेशन करवाना आपको टेन थाउजेंड आरपीएम। आरपीएम का मतलब होता है रोटेशन पर मिनट, एक मिनट में कितनी बार रोटेट कर रहा है, एक मिनट में दस हजार बार आपकी मशीन रोटेट करेगी। सो टेन थाउजेंड आरपीएम पे आपको इसको रोटेट करवाना है। और उसके बाद जब भी आप सेंट्रीफ्यूगेशन करवाओगे, एक बात ध्यान रखना, सेंट्रीफ्यूज करवाते ही दो चीजें होगी, एक फेज हल्की चीज ऊपर आ जाएगी, भारी चीज नीचे आ जाएगी, दो फेज बनेंगे, ठीक है। तो यहां पे क्या करना है, जब दो फेज आपके ट्यूब के अंदर आपको दिखाई देंगे, उनमें से आपको एक्वस वाला फेज ले लेना है, टेक एक्वस फेज, उसी के अंदर आपका डीएनए है, और बाकी का जो बचेगा उसको डिस्कार्ड कर देना है। सो डिस्कार्ड द रेस्ट, ठीक है, एक्वस फेज ले लेना है, बाकी को क्या कर देना है, डिस्कार्ड। और उसके बाद जो एक्वस फेज है उसके अंदर फिर से क्लोरोफॉर्म, आइसोमाइल अल्कोहल डाल के फिर से सेंट्रीफ्यूज करवाना है, यानी कि इस स्टेप को यहां से फिर से शुरू कर देना है, यहां से फिर से शुरू कर देना है। एक्वस फेज को लेकर के आपको फिर क्लोरोफॉर्म अल्कोहल डालना है, सेंट्रीफ्यूज करवाना है और फिर आगे करोगे। तो इस स्टेप को आपको क्या करना है, टू टाइम्स, दो बार करना है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। अब आपके पास जो मिक्सचर आया है उसके अंदर आपको डालना है सोडियम एसीटेट और chilled ethanol plus chilled ethanol, ठीक है। तो जैसे ही चिल्ड इथेनॉल डालोगे, मैंने बताया था कि चिल्ड इथेनॉल क्या करेगा, प्रेसिपिटेट करना स्टार्ट कर देगा डीएनए को। आपको क्या करना है, सारी रात के लिए आप अपने ट्यूब को रख के छोड़ देना है। सुबह जब आपको आप आओगे लैब में, आपको अपनी ट्यूब में नीचे प्रेसिपिटेट हुआ मिलेगा आपका डीएनए, लेकिन आपको चिल्ड इथेनॉल डाल के उसको इंक्यूबेट भी करवाना है, इंक्यूबेट करवाना है, इंक्यूबेशन देना आपको माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस का, ठीक है। यानी कि आपको, आपके पास अगर इंक्यूबेटर होगा तो आप माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे अपनी ट्यूब को रख के जाओगे, सो that DNA क्या हो जाए, प्रेसिपिटेट डाउन, नीचे बैठ जाए, ठीक है। और ये काम आपको करना है ओवरनाइट। जब आप सुबह आओगे तो आप क्या पाओगे कि जो आपकी ट्यूब है उस ट्यूब के नीचे आपको फ्रेगमेंट्स दिखेंगे लाइक दिस. दैट मीन्स कि आपका जो डीएनए है वो क्या हो चुका है, प्रेसिपिटेट हो चुका है, सेपरेट हो चुका है।
तो ये एक बेसिक सा मैकेनिज्म मैंने आपको बताया, ज़्यादा डिटेल में नहीं बताया, सिर्फ निचोड़ बताया है आपको इसका। अगर आपको बिल्कुल एक कितने एमएल लेना है, कितने टेम्परेचर पे रखना है, उसका पीडीएफ मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से आप देख के प्रोसीड कर सकते हैं। तो आई होप कि तीनों चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई, आपको पता चल गया कि कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज़ करने हैं, कौन से केमिकल यूज़ करने हैं, क्यों यूज़ करने हैं और प्रोसीजर कैसे प्रोसीड करना है। तो आई होप चीज़ें सारी क्लियर हो चुकी है। अगर फिर भी कुछ क्लियर ना हो तो comment box में आप लिख सकते हो। That's it, thank you so much.